स्पेक्टर मॉर्डन इंडियन हिस्ट्री में हम 35 लेक्चर पर पहुंच चुके हैं जिसमें हम टेंपल एंट्री मूव्मेंट के बारे में डिसक्स करेंगे इस ब्रीफ इंट्रिक्शन अबाट में मैं इस पिंस लूथ्रा ओल इंडिया रेंग 577 और जो topics हम discuss करने वाले हम SNDP मूपन के बारे में तफसील से इस के इंडिसक्स करेंगे जस्टिस मूपन के बारे में पढ़ेंगे, टेमपल एंट्री के बारे में पढ़ेंगे इंडियन सोशल कॉन्फरेंस को देखेंगे, वहावी मूपन को भी इसमें दिखा जाएगा question पूछता है कि SNDP moment किस ने start किया था, SNDP moment was started by, चार option दिये हो है, first कहता है, CN Modalier, second श्री नरायन गुरु स्वामी, third TM Nair, fourth is P. त्यागराज, सोचे के answer होगा, फिर इसको discuss करेंगे, चलिए, तो यहाँ पर SNDP moment जो है, इसी के उपर बनाया गया, SNDP की full form के है, यह भी हम देखेंगे, SNDP moment के बारे में कौन सी statement correct है, तीन statements दे रहे हैं, आपको one by one पढ़ना है और बताना है कि कौन सी correct है, कौन सी incorrect है, पहली कहती है, SNDP moment was an example of regional moment born out of conflict between the depressed classes and the upper classes, यह जो particular moment था, यह basically कैसे arise हुआ था, जो depressed classes थी और upper classes थी, उनके बीच में जो conflict हुआ था, उसकी वज़े से arise हुआ था, हो सकता है, श्री नरायन गुरू धर्म परिपालन योगम, यह SNDP का full format ध्यान रखेगा, श्री नरायन गुरू धर्म परिपालन योगम was registered in 1903 under the Indian Companies Act, उन्होंने इस particular moment को start किया था, उन्होंने का था, सब भी religion जो है, वो same है, और उन्होंने animal sacrifice को भी यहाँ पर मना किया था, सोची के answer होगा, फिर discuss करते हैं, चलिए, इसकी थोड़ा सा background देख लेते हैं, देखिए, एक community थी, E-Z-H-A-V-A-S, इसको pronounce करते है, Airwas, Airwas कहके इसको pronounce करते है, कि मैंने गलत pronounce कियो, तो मुझे comment section बताइएगा, बट जो केरला से मेरे friends हैं, मैंने उनसे पूचा था, उन्होंने मुझे बताएगा, कि इसको Airwas कहके pronounce करते हैं, this was the single largest caste group केरला के अंदर, 26% population जो थी, वो Airwas की थी, और यहाँ पर total population का 26% होने के बावजूद भी, discrimination जो था, वो उनके साथ किया जाता था, तो यहाँ पर उनको पूचा करने की जो अन्मुती थी, वो नहीं मिली हुई थी, और यहाँ पर जो हमारे श्री नरायन गुरू है, वो इसी community से आते थे, तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने एक stone उठाया, ठीक है, उसको establish किया, औ उसकी पूजा करनी शुरू कर दी, और एक तरीके से जो आइडल वर्शिप होता है, जो अभी तक so-called अपर कास्ट के हातों में ही था, उसको start कर दिया, एरवास के लिए भी, और ये भी कहां कि देखिए, जो आइडल वर्शिप है, that cannot be the monopoly of higher caste only, तो किसे भी caste community से कोई आता ह है, तो आइडल वर्शिप कर सकता है, ऐसा यहाँ पे एक initiative जो था, वो लिया गया, तो SNDP movement इसी वे जैसे arise हुआ था, yes, depressed classes और अपर कास्ट के बीच में, जो एक conflict था, उसको लेकर इसे start किया गया था, SNDP जो था, as companies act के अंदर register भी इसको किया गया था, 1903 के अंदर, ये statement भी हमारी ठीक है, और यहाँ पे जो इनको चलाने वाले थे, start करने वाले श्री नरायन गुरू थे, उन्होंने कहा कि देखे, सभी religion जो है, वो बराबर है, वो समान है, और उन्होंने animal sacrifice को भी condemn किया था, तीनों statement हमारी ठीक होती है, answer हो जाएगा, C, ये ध्यान रखेगा, A पूरी population की वहाँ की केरला की थी, वो arrow communities थी, और idol worship जो था, उसको यहाँ पे start करने का initiative लिया गया था, चलते हैं, next question के ओपर, which is question number 3, तीन statement दे रखी और आप से पूचा है कि कौन सी statement correct है, कौन सा कतन सही है, तीनो statements को one by one देखते है, वो का लिंगा was an anti-brahmin movement, तो वो का लि self-respect movement was started by E.V. रामस्वामी नाइकर, तो self-respect movement जो था, वो start किया गया था, E.V. रामस्वामी नाइकर जी के द्वारा, सोची के answer होगा, फिर discuss करते हैं, चलिए, तो सबसे पहले self-respect movement के बारे में ही मैं आपको बताता हूँ, तो yes, it was started by E.V. रामस्वामी नाइकर, यहाँ पे ब्रामनिकल और्थोडॉक्सी, ब्रामनिकल रिलिजिजन को यहाँ पे reject किया गया था, इस movement के द्वारा, तो तीसरी statement जो है, वो हमारी correct हो जाती है, फिर्स्ट को देखते हैं, क्या वोकल लिंगा एक anti-brahmin movement था, तो yes, पहली statement भी हमारी ठीक हो जाती है, it was an anti-brahmin movement, उस बद था क्या, देकि ब्रामन्स जो थी है, उनकी काफी domination थी, और ऐसा हमने पहले last lecture में भी देखा था, कि आर anti-brahmin movements जो चलाए गए, वोकल लिंगा के द्वार आप वो बिल्कुल statement correct है, justice moment क्या, श्री नरायन गुरू ने चलाया था, तो justice moment was not started by श्री नरायन गुरू, राथर यहां पे तीन personalities थी, पहली थी CN, मुधलियार, second, TM, नायर, और तीसरे थे P, त्याग राज, इन तीनोंने म मिल सके, representation मिल सके, legislature के अंदर, तो यहां पर second statement incorrect हो जाती है, answer हमारा हो जाएगा, B, पहली और तीसरी statement हमारी दोनों correct है, चलते है next question के ओपर which is concerning, temple entry, तो आपर temple entry को लेकर तीन statement दे रखी है, आपसे पूछा है कौन सी statement correct है, कौन सा कतल सही है, देखते है one by one, पहली statement कहती है, it was supported by गांधी जी, temple entry moment जो था, उससे गांधी जी ने support किया था, हो सकता है, महराजा और ट्रेवन कोर issued a proclamation throwing open all government controlled temples to all Hindus, तो महराजा और ट्रेवन कोर जो थे, उन्होंने एक proclamation दी, और जितने भी temples थे, वो सभी हिंदूस के लिए, जो government वाले temples थे, उनको open कर दिया, सभी हिंदूस के लिए, irrespective of the caste, ये भी हो सकते है, it was started by टीके माधवन, जो temple entry moment था, ये टीके माधवन जी के द्वारा start किया गया था, सोची के answer होगा, फिर देखते हैं इसको, चली, तो यहाँ पर temple entry moment जो है, yes, it was supported by गांधी जी, तो पहली से इपन बिल्कुल ठीक हो जाती है, और यहाँ पर जो महराजा ओटरेवन को है, उन्होंने भी काफी important role जो था, वो play किया था, क्योंकि government supported जो temples थे, वो सभी हिंदूस के लिए खोल दिये गए थे, इसको start करने के लिए, जो leadership role लिया था, वो लिया था, टीके माधवन जी ने, और इसी वज़े से, तीसरी statement भी ह हमारी correct हो जाती है, answer हमारा हो जाएगा D, क्योंकि तीनो statements correct है, टीके माधवन जी के बार में मैं आपको बताऊं, तो he was a prominent social reformer, अपने time के काफी बड़े social reformer हुआ करते थे, और टीके माधवन जी editor भी थे, किसके एक यहाँ पर देश्य भिमानी करके था, इसके अंदर editorship का, इन्होंने role भी play किया था, अगर ट्रेवन कोर की बात करी जाए, तो यहाँ पर खास तुर पर जो northern region था, ट्रेवन कोर का, वहाँ पर ये temple entry movement का agitation सबसे जादा देखा गया था, चलते हैं, next question के ओपर, which is question number 5, question number 5 बात करता है, Indian social conference के बार में पूचा के, Indian social conference किसने found करी थी, चार नाम दिये गए है, रादकान देव, M.G. रानाडे, शिरी नरायन गरू, T.K. माधवन, सोची के answer होगा, फिर discuss करते हैं, चलिए, तो Indian social conference found करी थी, महादेव, गौविल, रानाडे जी के द्वारा, तो M.G. रानाडे is the correct answer, इनके साथ सथ रगुनाथ राओ, ये भी इन के साथ इनको support करने के लिए, Indian social conference जो थी, annually, मतलब हर साल में एक बार मिलती थी, और पहला जो इसका session हुआ था, फर्स session भी पूछा जा सकता है, फर्स session इसका हुआ था, मदरास के अंदर, 1887 में, जब मैं आपको 1887 कहता हूँ, तो एक चीज़ और आपके दिमाग में आनी च question पूछा जा सकता है कि, INC से पहले कौन सी organizations थी, INC के बाद में कौन सी organizations थी, INC से पहले कौन सी conference थी, INC के बाद में कौन सी conference थी, तो इंडियन social conference, जो एमची रानाड़े जी के द्वारा बनाई गई थी, इसका first session, 1887 में हुआ था, तो it is post Congress ध्यान रखेगा, और यहाँ प spectrum की book को MCQ के थुरू cover कर रहे हैं, लक्षमिकांत की book को भी हमने MCQ के थुरू cover किया है, आप उसको भी try कर सकते हैं, उस series को भी अपने exam के लिए, prelims के exam के लिए आपको help करेगा वो, चलते हैं next question के उपर which is question number 6, वहाभी movement के उपर, एक question बनाया है हमने, वहाभी movement के बारे में कौन सी statement correct है, इसके बारे में देखेंगे कि किसके विचारों के द्वारा ये influence हुआ था, किसने इसको बनाया था, इसका purpose क्या था, ये सब चीजे इसमें discuss करने वाले हैं, पहली statement कहती है, the teachings of Waliyullah were further popularized by शाह अब्दुल अजीज, तो teaching जो थी, किसकी, Waliyullah की, वो popularize करी गई शाह अब्दुल अजीज के द्वारा हो सकता है, it is referred as Waliyullah movement, ये जो वहाबी movement है, इसको Waliyullah movement भी कहा जाता है, वहाबी played an important role in spreading pro-British feelings, तो British की basically समर्थन में उतरे था, ये pro-British feelings को spread करने में इनका basic role रहा था, सोची के answer हों का फिर discuss करते हैं, चलिएं, देखें, वहाबी movement के बारे में हम शुरुवाती lectures में भी discuss कर चुके हैं, इसके उपर एक question हमने तब भी देखा था, कि किसकी inspiration रही थी इसके बीचे, तो यहाँ पे teachings जो थी Waliyullah की, वो further popularize करी गई थी, शाह अब्दुल अजीज के द्वारा ये पहली statement ठीक है, औ और इसी movement को और इसी वज़े से Waliyullah movement भी कहा जाता था, तो दोनों statement ठीक है, लेकिन वहाबी जो थे, they were not pro-british, rather they were anti-british, तो anti-british थे, नहीं पसंद किया करते थे, British की जो philosophies थी, British को नहीं पसंद किया करते थे, और इसी वज़े से British ने अपनी military might को use करते हुए, इनको fizz जी नहीं थी, तो answer मा रहा हो जाएगा D, क्योंकि पहली दो statement correct है, तीसरी is incorrect, अब हुआ इसके अंदर ओर क्या था, un-Islamic practices जो Muslim society के अंदर आ चुकी थी, उसको eliminate करने के लिए, काफी efforts किये गए थे, सेयद एहमद ने भी कहा था कि हमें अब pure Islam की तरव जाना चाहिए, जो various society के अंदर evils जो है, जो penetrate कर चुके है, उसको निकालना जरूरी है, चलिए, next question पर चलते है, which is question number 7, who was the founder of Wahabi movement, शुरवाती लेक्चेस में जब हमने ये discuss किया था, तो एक individualist को दो नाम से जाना चाहता है, मैंने वहाँ पर दूसरे नाम को use किया था, बट यहाँ पर मैं किसी बट नाम को use करा हूँ, क्योंकि ये भी उनी individual personality का नाम है, तो वहाबी movement किसने start किया था, क्या मीर निथार अली ने किया था, सेयद एमजी ने किया था, महमद शा ने या नजीर खान ने किया था, सोचे क्या answer होगा, एट जो कि फायराइजी movement को लेकर है, फायराइजी movement के armed with clubs to fight the zamindas who were all Hindus, जो फैराइजी थे, इन्होंने एक paramilitary force जो थी, उसे organize किया था, ताकि जो जमीन दास, जो कि सारे की सारे हिंदूस थे, उनके साथ fight करी जा सके, हो सकता है, the organization even established its own law courts, तो इस organization ने अपनी courts जो थी, वो भी establish करी थी, सोचे क्या answer होगा, चली, तो में हाजी शरियत उल्ला जी ने इसे found किया था, तो बिल्कुल statement ठीक है, अपने आप में भी एक MCQ बनके आ सकता है, आपसे पूछा जा सकता है, तो यहाँ पर next जो है, क्या इनकी paramilitary force थी, बिल्कुल सही है, paramilitary force इनकी थी, second statement, बताऊंगा सही है के नहीं है, बट पहले इत में muslims भी थे, छेक है, लेकिन जादातर जो थे, वो हिंदूस थे, तो यहाँ पर जो word दिया है, all Hindus, all नहीं थे, बट mostly हिंदूस थे, लेकिन muslims भी थे, जो zamindas exploitative थे, और इसी की वज़े से paramilitary force का conflict हुआ था उनके साथ, तो fireizing movement भी आपको समझ में आ गया, क्योंकि आ ग statements हमारी correct है, इसके अलावा कुछ चोड़ चीज़े देख लेते हैं, यहाँ पर फरादीज जो थे, इन्होंने अपनी paramilitary force तो बना ली थी, courts भी अपनी बना ली थी, और यहाँ पर जो जमीन दास्ते हैं, उनका जो opposition था, वो भी करना शुरू कर दिया था, साथ में लेंड landlords को यह पसंद नहीं किया करते थे, जो indigo planters थे, वो भी इनका exploitation करते थे, उनको भी यह पसंद नहीं किया करते थे, और यहाँ पर दादुमिया, जो की एक important personality निकल के आया थे, इस moment के अंदर, उन्होंने कहा था कि लोगों को rent pain नहीं करना चाहिए, क्योंकि बहुत ज़्या और फाइनली उनके arrest के बाद, यह जो पूरा का पूरा moment था, वो weak हो गया था, ठीक है, चलिए, next question पर चलते है, next question is question number 9, question number 9 पूछता है, which are the following statement, or statements is or are correct about एहमधिया movement, एहमधिया movement के बारे में कौन सी statement ठीक है, तीन statement दे रखिये, one by one देखते है, पहली कहती है, it was founded by Mirza Gulaam 1889, तो इसे Mirza Gulaam एहमध जी ने 1889 में found किया था, हो सकता है, it was based on conservative principles, यह basically जो रूडिवादी principles हुआ करते थे उस time के, उस पर यह अधारित था, यह भी हो सकता है, the movement spread Islamic education among the Indian Muslims, तो इस movement का जो basic purpose था, वो यह था कि Islamic education भारतीय मुसलिमों को किस तरीके से दी जा सकती है, सोचे के answer का फिर discuss करते हैं, चलिए देखिए हमने Indian Renaissance के बारे में पढ़ा है, इसको भी हमने Renaissance के साथ जोड के देखा था, क्योंकि यहाँ पे जो इनको start करने वाले राजा रामोहन रोहे थे, उनको father of Renaissance, father of Indian Renaissance के नाम से जाना जाता है, इसी तरीके से Muslims के लिए जो Renaissance था, वो कौन सा चीक है, तो जब Renaissance के बात करी जाती हैं, तो scientific thought की बात करी जाती है, लोग पीछे मुड के नहीं देखते हैं, रूडिवादी principles की बात नहीं करते हैं, conservative principles की बात नहीं करते हैं, वो liberal humanity की बात करते हैं, जिहाद को अपोस करते हैं, universal religion की बात करते हैं, और यहाँ पे एहमधिय की बजाए, यहाँ पे liberal principle को बढ़ावा दिया गया, उसके बारे में बात करी गई, western education, western liberal education की बात करी गई, कि इंडियन muslims को western liberal education जो है, वो दी जानी चाहिए, तो answer हमारा हो जाएगा ए, क्योंकि पहली statement correct है, बाकी second, third हमारी incorrect है, तो देख लीचे मिर्जा गुलाम, जो थ ती, he wanted to reconcile western scientific education with the teachings of Quran, वो चाहते है कि जो Quran है, और जो western scientific education है, इन दोनों की teachings जो है, वो reconcile करनी चाहिए, उन दोनों को मिला के जो उन दोनों के ऐसे principles है, जो एक दूसरे के वो support करते, वो जो है education muslims को देनी चाहिए, he also held the Quran to be the ultimate authority, उनके हिसाब से Quran जो की वो एक ultimate authority थी, he said that religion should be adaptable with time, else it would become fossilized, तो यहाँ पर religion जो है, उसको time के सबसे adapt होना चाहिए, change होना चाहिए, otherwise वो fossilized हो जाएगा, जैसे आपको पता, fossils होते हैं, जो जमीन के नीचे आपको मिलते हैं, वो basically dead आपके plants होते हैं, dead आपके polyps होते हैं, तो उस तरीके से religion भी, जो religion है, उसकी existence भी मुश् सेयद एहमद खान का, सोची के answer होगा, चलिए, तो यहाँ पर answer हमारा है, D, सेयद एहमद खान का, जो thought process है, वो तीनो ही statements हो हैं, वो बताती हैं, तीनो statements के हिसाब से, सेयद एहमद खान जो होते हैं, वो Muslims के लिए चाहते थे, कि पहला जो उनका focus होना चाहिए, वो education पे होना किया था, he also struggled to bring about an improvement in the position of women, तो education, job के अलावा, उन्होंने women की position को भी better करने के लिए काफी, यहाँ पर contribution दिया था, परदा system को उन्होंने मना किया था, polygamy को उन्होंने advocate किया था, और कहा था कि जो divorce है, वो भी easily provide किया जाना चाहिए, तो सेयद एहमद खान जो थे, उनका thought process क काफी progressive था, जो चीज़े हम आज बात करते हैं, वो उस time पर बात किया कर रहे थे, तो ध्यान रखिएगा, 10 questions हमारे complete होते हैं, यहाँ पर हम दो मिनट में revision करेंगे इसकी, चली, शुरुवात करी थी, SNDP movement से हमने श्री नरायन गुरू, धरम परिपालन, योगम, स्टार्ट क इसने किया था, शिरी नरायन गुरू, स्वामी जी ने किया था इसको, यहाँ पर इनको company's act के अंदर register किया गया था, depressed classes और upper caste के बीच में जो conflict रहता था, airways community का मैंने आपको पूरा समझाया था, यह सारा इसको ले करता, religion जो होगा, वो सब के लिए बराबर होगा, animal sacrifice नही पर भी seats मिले, self respect movement EV, रामसोमी नायकर जी ने स्टार्ट किया था, temple entry movement के बारे में देखा था, गांधी जी ने सपोर्ट किया था, महराजा और ट्रेवन कोर्जो थे, उन्होंने भी जितने भी government supported, यहाँ पे मंदिर थे, वो open कर दिये थे, and it was started by TK माधवन, तो यह भी ध्य movement चो था, वलियूला movement भी इसे कहा जाता है, और यह एक anti-british movement था, जिसे finally, British इस नहीं अपनी शक्ति को यूज करते हुए, खतम किया था, फिर इसमें, फिर हमने देखा था, fire easy movement के बारे में, अपनी इनकी courts थी, अपनी paramilitary force थी, जमीनदार्स, indigo planters, land roads के against में, यह start किया था, जादा तर जो यही जमीन दास्ते हिंदूस थे, लेकिन इसमें Muslims भी साथ में involved थे, फिर हमने देखा था, fire easy movement के बारे में, इन्होंने, दादु मियां जो थे, उन्होंने का था, कि rent नहीं पेकरना चीए, फाइनली उनको arrest किया गया और जो movement था, पूरा week हो गया था, ए पूरान के बारे में बात करते थे, उनको ultimate authority मानते थे, लेकिन western scientific education को भी बड़ावा देने की बात करते थे, और कहते थे कि religion जो है, उसको adapt करना चाहिए, as per time, और यहाँ पे women education की बात करी, कहा कि Muslims को education लेनी चाहिए, job लेनी चाहिए, political activities में participate नहीं करना चाहिए, और साथ मे जो पड़ता सिस्टम है और polygamy है, उसका इनोंने विरोध किया था, दस questions हमारे complete होते हैं, इन में से कोई भी question आता है, I think आप capable enough है कि इसका answer कर पाएंगे, you can subscribe the YouTube channel, ताकि वहाँ के current face आप से मिसना हो, because prelims के लिए current face are equally important, thanks for watching, have a nice day.